नमस्कार, इंडिया खबर लाइब में आपका स्वागत है, मैं हूँ निशा और आप खबरों को देते हैं विस्ता पुरानी रंजिस पर प्रॉपाटी डियलर की बुधवार गुरुवार रात गोली मार कर हत्या कर दी गई, उसका भाई गमी रूप से गहल है, घटना उपनगर ग्वालिर इस्तित कोटेश और कालोनी की है रात डेड़ वजे पुलिस अधिकारी मौके पर पहुँच गए थे, जिसके बाद अलग-अलग पार्टियां बनाकर आरोपियों को दबुचने के लिए दोड़ा दी गई, लेकिन अभी पुलिस आरोपियों तक पहुँच नहीं पाई है, हाला कि गहल भाई की हालात अब स्थिर बताई गई है, कोटेश और कालनी में रहने वाले पिंकी और फो विनोध राजपूत का प्रापर्टी को लेकर मौनू किरार, सन्नी किरार, सेठी किरार से विवाद चल रहा है, इस मामले में पिंकी ने आफायार भी कराई थी, देर रात एक वजे पिंकी की घर में गुसकर इन लोगों ने ताबड तोड फायरिंग की, जिसमें पिंकी की मौत हो गई और उसका भाई गजेंदर घायल हो गया, करीब आदे घंटे बाद पुलिस पहुंची, जिसके बाद म्रतक के सब को पीम हाउस पहुंचा कर घायल भाई को इलाज के लिए जे एच में भ और ये कोटे सरकालोनी के रहने वाले किसी ले गोली मार के इनकी अत्या कर देए इसका नाम नाम दीपू और बिनोत किरार है और मानने वालों में मौनू किरार और अन्य हैं तिवी लोग, उका नाम आया हुए है क्या विवाद के बारे में अभी कोई जानकारी नहीं मिली है उसको अभी जांच के बाद में पता देए लोग सवा चुनावा से पूर्वे यूवाव में जोस फूंकने में जुटी कॉंग्रेस पार्टी द्वारा चुनाव की तैयारियां तेज कर दी गई हैं और पार्ट से चर्चा करते हुए लोग सवा चुनावां के लिए आवसेक सुजाओ भी दिये यह बैठक 2019 लोग सवा चुनाव के लिए की गई है हम लोग तैयारी कर रहे हैं हर गाओं गाओं हर भूत पर अपनी मजबूती के लिए प्रियास कर रहे हैं और निश्यत तोर पर हम यह लोग सवा का चुनाव जीतेंगे इसी के संदर में यह बैठक बुलाई गई है हम अभी से तैयार हैं 24 गंटे काम कर रहे हैं निर्वाचन आयोग द्वारा लोग सवा चुनावां को सही तरीके से संपन कराने के लिए तमाम प्रियास किये जा रहे हैं इसी तारितम में सुगम मतदान के लिए दिव्यांग जनों के लिए एक दिवसीय राज इस्तरिय कारिशाला प्रसासन एकादमी भूपाल में आयोजित हुई कारिशाला में सच्चिव भारत निर्वाचन आयोग आनंद कुमार पाठक एवं अवर्थ सच्चिव सुजित कुमार मिस्रा उपस्तित रहे कारेशाला में दिव्यांग जन के सुगम मतदान के लिए नियुक्त जिला समन्वेक एबं दिव्यांग जन कल्यान का कारे करने वाले असास के संस्थान के प्रतिनी दीवी मौझूद रहे आज हमारी ने पूरी मशीन के उसके संवेदी करें और तसे को आपाटच सचे बाते हैं बाते हैं बाते हैं नायोग तर्याम संग के उपस्ते सभी एंजियों के साथ ही गए इसेसिबिलिटी के फिल्ड में बखुत सारे काम अधिक पर देश्म हो है परसंस को डिसेबिलिटी क समावेशी यानि जो लोग चुनाओ की प्रक्रिया से बाहर रहते हैं छूटे रहते हैं उन सबको इंक्लूड करते हुए इंक्लूजिव एलेक्शन्स और खासकर परसंस विद इसबिलिटीज के लिए सुगम व्यवस्ता एक्सेसिबिल एलेक्शन्स का जो नारा एलेक्शन कमिशन ने दिया था हमें 2018 एलेक्शन में उसमें आपसे मदद हमने चाही थी इसी हॉल में एक सेमिनार में बाकी राज्यों के तुर्णाम ये बहुत अच्छी संक्या है हमने लगबग साड़े तीन लाख ऐसे मोटर्स का चिनांकन किया था जिनका नाम मोटर लिस्ट में है और जो पीड़गुडी के शिनेरी में आते हैं और उन सबका हम एक ओनलाइन व्यवस्ता के माद्यम से उनको पास दिलाया था और उस पास के जड़ियों वो लोग क्यों जंप कराया थे और क्यों तक पहुंचने और मतान के लिए तक पहुंचने के लिए रैंक की व्यवस् जाएगी चुनाव खर्च पर निगरानी एवं मुल्यांगन के लिए जिला प्रसासन ने विभिन सामग्रियों की दरें जारी कर दी हैं आपत्ती होने पर एक सब्ता में अपने दावे आपत्ती प्रस्तूत करें ताकि समय पर तर्क संगत दरों का निर्धारण किया जा सके लोग सबा चुनावों में प्रत्यासियों एवं पार्टियों द्वारा चुनाव में किये जाने वाले व्या का लेखा जोका किस प्रकार किया जाए उसके लिए निर्वाचन अधिकारी ने गाइडलाइन चारी कर दी है प्रचार प्रसार समगरी पर व्यापन परिवहन गोलेर के जनकगेंस्थाना इलाके के गेंड़ेवाली साडक पर बने पी. onffe Male एक ile के इंवक ने घर में फांसी कर आत्मत्या कर ली been बताया गया के मुझा हनी यादव히 नशे का आधी था। और शोबह 10 बज़े उसने घर में फावांसी· कर आत्मत्या की मृतक के भाई का कहना है कि दो दिन पहले उसके भाई का पड़ास में रहने वाली व्यक्ति से किसी बात पर विबाद भी हुआ था जिसके चलते वह मांचिक तनाव में था और फांसी लगा कर आत्मत्या कर लिए में ओफिस ता ओफिस में घर से फोन आया था भाई का चोटे का उसने ऐसा सकाल लिया दो दिन पहले बिबाद हुआ था उसका सामने जोसी परिवार है लड़की हैं तीन चालोग साथ में रहते हैं और उसको पैसलाइड करते थे नसे के लिए नसे के आधी कर दिया था उसको इस मेक के लिए पैसो के लिए आए दिन उस पर दाब बनाते थे उसको परसो जगला हुआ था नात में बारा एक वज़े के आसपास उनका अपस में लुकुर पैसलाइड हो के उसने फांसी लगा ली पड़ाव स्तेत नए रेलवे आवर ब्रिज को बनकर तैयार होने के बाद रेलवे की ओर से नोसी जारी हो चुकी है जिसके बाद कलेक्टर अनुराग चौधरी और एस्पी नवनित बसीन द्वारा गुरुवार को पड़ाव आरोबी का निरक्षन कर या ट्रैफिक सुरू करने की बात कही गौर तलवे की 49 करोड की लागत से बनकर नया पड़ा आरोबी तैयार किया गया है इसके सुरू होने में पहले से ही एक साल की देर हो चुकी है लिकिन विभागों का तालमेल और लेट लतीफी ने जनता की राहत को दूर कर दिया था इस बीच शहर में रें का बहुत काम दूसरी साइड जो की पूरा होने ही वाला है ऐसे मैं कलेक्टर और SP ने निरक्षण के बाद पुल के पूरे हो चुके हिस्से मैं ट्रैफिक सुरू करने की हरी जंडी दे दी है पड़ाओ पुल का एक दोनों इससे निर्माणा अधीन थे तो एक हिस्से के संबन्द में रेल्वे ने अनुसी दे दिया है कि आप इस पूल को चाड़ू कर सकते हैं उस अधार पे ब्रिच कॉर्परेशन जो पी आईउ का जो बनाता है उन्होंने का ते इसमें ट्रैफिक चालू कर सकते हैं दूसरा साइड है उसमें 20-25 दिन और लगेगा तो इसमें एस्पी साब ने बहुत अच्छी वेवस्ता बनाई है इसमें अभी 2-3 घंटे में जो भी इसमें साइनेज बगरा बनके एस्पी साब की जो पूरी टीम है ट्रैफिक वाली है और नगर निकम की वो इसमें ववस्ताय बना देंगे मैं उम्मीद करते हूं शाम को 5-5 के आसवास इसमें जेनरल ट्रैफिक लेम लोग खोल देंगे अभी ब्रिज का एक अवलोकन का कर लिया था इसको आप लोगों देखा हो कि हम लोग पर डे हम और एस्पी साब पर डे कोई ने को इसू ट के लिए काफी खतरनाक रहते हैं तो इसको भी अगले दो तीन दुन में उनका भी रिशू रिजॉल्व कर किया जाएगा अभी सिंगल होगा आपको बताया था आज इस पुल का प्रजम किया जा रहा है जिसके लिए हमारे सब्सक्राइब कर आगे की विवस्ता देख रहे ह कि तिक कहांब पर अपर राताने हैं कहां पर लगाने है इसको कांगि मार कैसे किया जाना है है अभी जो नवीं पुल है उसको एक कांगी मार 1 वा कर यूशिक यूजा को यहां से स्टेशन तरफ जाने के लिए उसके जाएगा कुछ दूनों पश्चात नया भी पॉर्शन उसका तयार हो जाएगा और हमारे को सुमगमता हो जाएगी लोगों को सुभदा दिने के लिए लोग सवा चुनावा से पूर्व प्रदेश भर में भारती जनता पार्टी द्वारा विजय संकल्प रेली निकाली जा रही है गत रोज रेली दतिया से होकर भीतरवार पहुंची जहां बस स्टेंड चौराय पर एक सबा का आयोजन किया गया जिसे पूर्व सीम सिवराज सिंग चौहान केंदरी मंतरी नरिन सिंग तौमर और राकेश सिंग ने संबोधित किया भीतरवार बस स्टेंड पर पूर्व सीम सिवराज सिंग चौहान ने काया के जितने विकास के काम भीतरवार के लिए सिवराज सिंग चौहान और भाजबा सरकार ने किये, क्या कभी कॉंग्रिस ने किये थे थोड़ी सी कसर यहां भी रह गई अगर थोड़े थोड़े और मिल जाते तीन ही सीटकी तो कसर थी यहां केंदरी मंत्री तॉमर के अलावा प्रदेशा द्यक्ष राखे सिंग ने भी सवा को सम्भूदित करते हुए कहा कि विधान सवा चुनाव में सवरा सिंगे नरतित्तों में भाजपा का वोट बड़ा है रोग सवा का चुनाव देश को जिताने का चुनाव है कांग्रेश के देश को समाह परदात कर दिया कांग्रेश के अध्यक्ष राउल गांदी जी दुनिया में सबसे जूटे आदमिये धुटे ले बताओ है कि नहीं धुटे ले आदमिये एक ने इतना जूट बोलते हैं जमीन डिनाऊगा तो आधी रात हो जाईजी और स्लिए इन भ्रस्त और गईमारों से देश को बचाना है ईए कि गोताले की मेरी ऑपास अभी समाचार आया जिदी गोताले की प्याइद गुआ गुद्या करने के बाद फिर एक बोरी'tे का परहण के बातma रहं जिदात54 है और अकर्मनिता की बरागाती था, कब तक अपरण होते रहेंगे, कब तक बच्चे मरते रहेंगे, और कब तक ग्रहमंत्री ये कहते रहेंगे कि ये तो उनके परिवार का मामला था, ये कहते हुए भी उनको लच्चा और सरम आनी चाहिए, सब चीज़े एक तरफ रखे, इनक जोग बनाके पूरी कानून और व्यवस्ता की स्थिति को थस्त और तुरी तरह से चोपट कर दिया है, दूसरा एक बास जिसका हम पुर्जो और विरोध करते हैं, इस सरकार में एक फैसला लिया है, ये देशी सराब की दुकानों में विदेशी सराब भी बेंचेंगे, मैं मुक्क मंत्री था, भाज़पा की सरकार्ची हमने ने किया, कि हम नई सराब की दुकान नहीं खोलेंगे, दीरे दीरे जो खुली दुकाने उनको बंद करते चले जाएंगे, और हर साल हम दुकानों में तकोटी करते थे, उस समय भी एक फिस्ताव था, कि देशी सराब की पस्चिमी वक्षोप की लगातार आमद से इस बार लोगों को मार्च के पहले पकवारे में फरवरी के दूसरे पकवारे जैसी ठंड़क का मज़ा मिल रहा है बार बार मौसम के तेवर में बदला बादलों की आमद के कारण निनितम तापमान उसात रूप से उतना दर्ज हो रहा है जितना की फरवरी के दूसरे पकवारे में रहता है स्थानी मौसम कारले के अनुसार इस बार फरबरी और मार्च माह में लगातार पस्चिमी विक्षोप की आमद के कारड आसपास के छित्रों में कभी अपर एयर साइकलोनिक सिस्टम बने तो कभी सर्कूलेशन सिस्टम बने यही कारड़ा के जैसे ही एक दो दिन बातावरण में तलकी आई तुरंत बाद मौसम में ठंडक आ गई लगातार बादलों की आमद हल्की भूंदा बांदी से बातावरण में कर्माहट का दौर ही सुरू नहीं हो पाया है और अधिक्तम तापमान तो मार्च माह में इस बार ओसत इस तर पर ही नहीं आप आ रहा है और अब इंडिया खबर लाइब में बस कितना ही और आप हमें दीजे जाज़त आप बने रहें इंडिया खबर लाइब के साथ आप हमें दीजे खबर लाइब के साथ